दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बड़ी अपडेट बताने के लिए मैं आपके पास आ चुका हूं। जैसे कि मेरे प्यारे सिस्टर आप लोग को जानकारी दिए थे और जो हमने कहा था सब कुछ सेम टू सेम यहां पर आ चुका है। बहुत बड़ी खुशखबरी है, UP NHM की तरफ से सत्रह हज़ार प्लस पोस्टों के लिए जो वैकेंसी आई थी, इनमें से ANM का एग्जामिनेशन आपने जो दिया था उस ANM एग्जामिनेशन का आंसर की आ चुका है, सीयूईटी एग्जाम का आंसर की आ चुका है। यानी आप लोग अपना मार्क्स यहाँ से देख सकते हो, आपका रिजल्ट समझिए कि आ चुका है। तो यहाँ से अब आप लोग को कैसे कैसे आपको आंसर की देखना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आपको आंसर की में कोई डाउट है, कोई मन में लग रहा है कि मैंने सही बनाया था लेकिन यहाँ पर आंसर गलत दिखा रहा है, तो उस पर आप लोग ऑब्जेक्शन भी कर सकते हो। ऑब्जेक्शन कैसे करेंगे उसका प्रोसेस दिखाता हूँ। साथ ही दोस्तों किन कैंडिडेटों के मार्क्स यहाँ पर बढ़ने वाला है इस चीज़ की भी जानकारी दूंगा। तो चलिए ऑफिशियल जानकारी पर चलते हैं और पूरी डिटेल्स जानकारी यहाँ से देखते हैं। तो मेरे प्यारे सिस्टर, सबसे पहले हम लोग गूगल पर आ जाएंगे और गूगल पर आने के बाद इसमें टाइप करेंगे UP N R H M. अब यहाँ पर हम लोग UP N R H M search करेंगे। जैसे UP N R H M search करेंगे इस तरह से पेज खुल करके सामने आ जाएगा। इस तरह से देख लीजिए पेज मेरा खुल करके सामने आ गया, Uttar Pradesh national health mission. इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो हम लोग का एक यहाँ पर नया पेज खुल करके सामने आ जाएगा। नेट थोड़ा फास्ट रखिएगा। तो जैसे ही आ गया तो हम लोग देख पा रहे हैं कि health mission mission national health mission की वेबसाइट UP N R H M की वेबसाइट पर आ गए हैं। अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर अपडेट अपडेट वाला सेक्शन देखेंगे। अपडेट वाला सेक्शन पर क्या करेगा कि व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे। व्यू ऑल पर क्लिक कर, कर देंगे करेंगे तो इस तरह से एक नया पेज खुलेगा। पेज खुलने के बाद जब आप लोग नीचे आइएगा तो आप लोग को सामने दिखाई देना शुरू कर देगा। यहाँ सब आप लोग देख सकते हो ऑब्जेक्शन पोर्टल लाइव तीन, तीन, तीन जनवरी से छः जनवरी के बीच आप लोग को ये रहने वाला है। तो तीन जनवरी से छः जनवरी के बीच में आप सारे कैंडिडेटों को कर लेना है जिसने एग्जामिनेशन दिया था सत्ताईस तारीख से लेकर के उनतीस दिसंबर के बीच में। ये सारे कैंडिडेट यहाँ पर क्लिक करके पूरी जानकारी यहाँ से देख पाएंगे आज के डेट में। और तुरंत अभी यहाँ पर पूरी डिटेल्स जानकारी आया है। तो देखिए इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज खुलेगा और पेज खुलने के बाद देखिए यहाँ पर क्या क्या मांगा जा रहा है। यूजर आईडी, अब आपका जो यूजर आईडी है वो यूजर आईडी इसमें डालना है और आपकी जो पासवर्ड है वो पासवर्ड इसमें डालना है। उसके बाद करना क्या है कि आप लोग को ये कैप्चा जो है ये कैप्चा इसमें डाल देना है और इस पर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको पूरा जो आपने एग्जामिनेशन दिया था और उसमें जो क्वेश्चन पेपर था वो क्वेश्चन पेपर आपके सामने पूरा दिखने शुरू कर देगा। आपने किस का आंसर को सही किया है, कौन सी गलत है, पूरे डिटेल्स देखिए दिखेगा। इस तरह से आप लोग एक एक करके आप अपना मार्क्स वहाँ से चेक कर पाओगे कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है, कितना गलतियां हैं। जिन क्वेश्चन में लगेगा कि मैंने सही आंसर दिया है लेकिन वो गलत है, उस पर आप लोग क्लिक करके ऑब्जेक्शन भी कर सकती हो। तो मेरे प्यारे सिस्टर, मेरे पास किसी का यूज़र आईडी और पासवर्ड नहीं है, इसी की वजह से मैं चेक करके नहीं दिखा पा रहा हूं, लेकिन आपके पास होगा, आप एग्जामिनेशन दिए हैं तो फटाफट चेक करिए और देखिए कि आपका कितना सही हुआ या गलत। कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उसके एनालिसिस के आधार पर एक फ्रेश कट ऑफ भी बनाया जा सकता है और आपको मैं बता भी पाऊंगा कि आपका रिजल्ट होगा या नहीं। वैसे हम एक अनुमानित कट ऑफ पहले से बता रखा हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख लीजिएगा। तो चलिए विलंब किस बात की, अब आप लोग देख लीजिए। जिनके पास एडमिट कार्ड नहीं है वो कभी कैंडिडेट यहाँ पर अपना चेक कर पाएगी, क्योंकि सिर्फ यूजर आईडी और पासवर्ड मांग रहा है। यूजर आईडी और पासवर्ड आप लोग फॉर्म भरने टाइम में ही बनाए होंगे, तो बिल्कुल रूप से आप लोग यहाँ से देख सकते हो। अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आप ईमेल पर चेक करिए, आपके ईमेल पर यूजर आईडी जरूर होगा। और पासवर्ड की जहाँ तक की बात है तो पासवर्ड फॉरगेट भी कर सकते हो अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है तो। इस तरह से आप लोग बना करके बिल्कुल रूप से यहाँ पर अपना सारा कुछ चेक कर पाएंगे। तो फटाफट चेक कर लीजिए, एक तरह से समझिए रिजल्ट आ चुका। अब फाइनल रिजल्ट की बात करेगा तो फाइनल रिजल्ट आपको मैं जानकारी दे देता हूँ कि 20 जनवरी से पहले आपकी फाइनल रिजल्ट आ जाएंगे। चलिए इस वीडियो में इतना ही, thank you.